नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2D animation और 2D animation में आज की इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा कि जब 2D animation करते हैं तो उसके लिए जो हमारे पास कंप्यूटर के रिक्वायरमेंट क्या होता है। तो चलिए देखते हैं। तो दोस्तों टॉपिक स्टार्ट करने से पहले मैं एक कोर्स दिखा रहा हूं जिसको कि हमने कुछ दिन पहले ही अपलोड किया हूं, जिसमें कि यूडीमी पे एक कोर्स है जहां पे कि आप जो है जो Animate CC का Full Course जो 2024 वर्जन है इसका जो 1700 यहाँ पे प्राइस लिखा हुआ है, लेकिन आप जो है Coupon Code अप्लाई करके आप इसको जो है 499 में परचेज कर सकते हैं। आप इसमें जो है पूरा डिटेल्स में सभी टाइप के जो है इस पर कवर किया हूँ टॉपिक को, जिसमें कि आपको टूल्स के बारे में, चाहे आप कोई भी Animation कैसे करते हैं, कार्टून को बनाते कैसे हैं, कैरेक्टर कहाँ कैसे क्रिएट करते हैं, सभी टाइप के मैं बताया हूँ। और लास्ट में मैंने एक छोटी सी कहानी को भी क्रिएट करके दिखाया हूँ। आपको दिखाना चाहता हूँ किस टाइप का कहानी को मैंने क्रिएट किया हूँ। तो दोस्तों देख सकते हैं इस टाइप के मैंने जो है एक कहानी को पूरी तरीके से क्रिएट करके दिखाया हूँ। कोई भी Scene को हम कैसे क्रिएट करते हैं, कैसे हम उसको Animation करते हैं, आप देख सकते हैं इस टाइप का जो कहानी हम क्रिएट करते हैं उसको हम यहाँ पे प्रॉपर वे में क्रिएट करके आपको दिखाया हूँ। आपको अगर अच्छा लगता तो आपको इन, इसको इनरोल कर सकते हैं। और मैं एक और कोर्स अपलोड किया हूँ, जिस Cartoon Animator 4 का कोर्स करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैं एक जो है कोर्स इस पे लगाया हूँ, जिसमें कि आप जो है प्रॉपर वे में कोई भी कहानी को कैसे क्रिएट करते हैं, यहाँ पे कैरेक्टर कैसे बनाते हैं, सभी टाइप के यहाँ पे मैं दिखाया हूँ, जिसमें कि आप देख सकते हैं यहाँ पे 38 लेक्चर है और 7 घंटे 20 मिनट का यहाँ पे कोर्स है और सभी टाइप के यहाँ पे बनाया हुआ है। दोस्तों आपको लगता है कि अच्छा लगा तो आप इसको इनरोल कर सकते हैं। इसमें जो हम टॉपिक कवर किए हैं मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। इसमें मैंने एक जो है कैरेक्टर को पूरा तरीके से मैं क्रिएट किया हूँ। आप देख सकते हैं मैंने जो है प्रॉपर इस जो कैरेक्टर है हमारे पास इसको मैंने क्रिएट करके दिखाया हूँ कि कैसे हम जो है Cartoon Animator 4 में हम कैसे ड्रॉ करते हैं कोई कैरेक्टर को। आप प्रॉपर वे में मैं आपको दिखाया हूँ यहाँ पे करके। और इसी टाइप से मैं जो है जी टू कैरेक्टर को भी यहाँ पे दिखाया हूँ। जैसे कि जी टू यहाँ पे बहुत ही इम्पोर्टेंट कैरेक्टर होता है, उसके बारे में मैं भी दिखाया हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मैंने जी टू कैरेक्टर को भी क्रिएट करके दिखाया हूँ इस सॉफ्टवेयर में कि कैसे हम इसको क्रिएट करते हैं। अगर आपको लगता है कि ये जो है कोर्स सही है तो आप इसको भी इनरोल कर सकते हैं। तो मैंने दोस्तों यहाँ पे Animate CC और Cartoon Animator 4 दोनों के मैं एक, एक कोर्स लगाया हूँ, जिसमें कि आप देख सकते हैं Animate CC में जो है 66 स्टूडेंट ने इनरोल ऑलरेडी कर चुके हैं और जो Cartoon Animator 4 है इसमें से जो है 5 स्टूडेंट जो है इनरोल कर चुके हैं। आपको लगता है तो आप इसको इनरोल कर सकते हैं।
तो जो दोस्तों ये जो कोर्स इनरोल करते हैं तो अभी जो है सत्रह सौ निन्यानवे रुपया इसका कोर्स आ रहा है, लेकिन आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिल जाएगा जहां पे भी कूपन कोड दिया है और ये प्राइस जो है आपको चार सौ निन्यानवे रुपये में मिल जाएगा। इसी टाइप से अगर Animate CC पे देखते हैं तो इसमें भी सत्रह सौ रुपया है, लेकिन आप मेरे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा और वहाँ पे इसका कूपन कोड भी दिया हुआ है, जहाँ पे कि आप जो है कूपन कोड अप्लाई करके चार सौ निन्यानवे रुपये में ले सकते हैं। ये सिर्फ दोस्तों पचास इनरोल तक ही सीमित है, उसके बाद आपको फिर से ये जो है सत्रह सौ निन्यानवे हो जाता है। अगर आप लेना कर चाहते हैं तो आप इसको और वहाँ जाकर ये परचेज कर सकते हैं। तो चलिए हम अब टॉपिक पे वापस आते हैं। और दोस्तों आज का जो टॉपिक है कि कंप्यूटर की रिक्वायरमेंट क्या होना चाहिए 2D animation के लिए, तो हम इसमें देखेंगे दोस्तों कि हम कितना अमाउंट तक जो है कंप्यूटर लेना चाहिए, हमारा प्राइस क्या होना चाहिए, वो डिटेल से हम इसमें देखेंगे आगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि फर्स्ट जो है हम दोनों जैसे Cartoon Animator 4 और Adobe Animate CC दोनों इस जो कंप्यूटर है उसमें कवर हो जाएंगे। जो दोस्त विंडो का कंप्यूटर या लैपटॉप लेना चाहते हैं, पहले मैं उसके लिए बताना चाहता हूँ। इसमें जो प्रोसेसर दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर जो लेंगे टू गीगाहर्ट्ज़ का जो है फास्टर प्रोसेसर होता है, उसको आपको लेना ज़रूरी होता है। अदरवाइज़ आपका जो है जो सॉफ्टवेयर है Cartoon Animator 4 या Animate CC वो लैग करेगा और आपको काम करने में बहुत सारा प्रॉब्लम होगा। तो इसके लिए कोशिश करें कि टू जी बी का टू गीगाहर्ट्ज़ का जो फास्टर प्रोसेसर है उसको परचेज करें। और आप अपने अगर असेंबल कर, करते हैं तो आप जो शॉप पे जाएंगे जहाँ पे कंप्यूटर मिलता है उसको आप इसको बताएंगे तो वो अपने आप ही आपको बता देगा कि इसका क्या रेंज होता है, क्या प्राइस होता है। हम आगे प्राइस के बारे में भी डिटेल से देखेंगे कि कितना तक में ये हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं इसमें ऑपरेटिंग सिस्टम। तो दोस्तों ऑपरेटिंग सिस्टम जो है यहाँ पे आपको विंडो 10 ज़रूरी होता है। इससे लोअर वर्जन पे अगर लेते हैं तो आपका जो है सही से वर्क नहीं करेगा, तो इसलिए दोस्तों विंडो 10 ही इसके लिए ज़रूरी होता है। उसके बाद हम देखते हैं रैम की बात अगर करते हैं तो आपको आठ जी बी रैम इसके लिए ज़रूरत होता है। और अगर आपको अच्छा से और भी चाहिए, क्योंकि दोस्तों तो दोस्तों क्या होता है कि आप सिस्टम खरीद रहे हैं तो उसमें अगर एक दो हज़ार ऊपर नीचे भी हो जाता है तो कोई जो है ज़्यादा दिक्कत नहीं होना चाहिए, क्योंकि हम अगर Cartoon Animator 4 या Animate CC पे काम करते हैं तो हमारा जो सॉफ्टवेयर है प्रॉपर अच्छे से चलना चाहिए। तो इसके लिए आठ जी बी तो ये जो है होना चाहिए, लेकिन अगर आपको अच्छे से और भी अच्छा आपका जो है काम करे, स्मूथ चले, तो उसके लिए आप रिकमेंडेड कर सकता हूँ मैं कि सोलह जी बी का रैम होना चाहिए।
उसके बाद हम अगर हार्ड डिस्क की बात करें, यहाँ पे हार्ड डिस्क में दोस्तों बेसिकली क्या होता है कि अगर, अ, Cartoon Animator 4 या Animate CC अगर आप इंस्टॉल करते हैं तो उसके लिए आपको चार जी बी का होना चाहिए स्पेस। दोस्तों कि एक टेराबाइट का हार्ड डिस्क खरीद सकते हैं। बेसिकली इसमें जो है चार जी बी स्पेस खाली होना चाहिए, बाकी हार्ड डिस्क आपकी मर्जी पे है कितना आप खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं। उसके बाद हम मॉनिटर की बात करें तो दोस्तों मॉनिटर सबको पता है कि हम अच्छे से मॉनिटर लेते हैं और बड़ा स्क्रीन लेते हैं जिसे हमें काम करने में अच्छा लगता है। लेकिन फिर भी जो है उसका जो डिस्प्ले जो होना चाहिए दस सौ चौबीस इंटू नौ सौ पिक्सल जो डिस्प्ले होना चाहिए वो होना चाहिए। लेकिन आजकल जो है सभी के सभी जो है 1920 और 1080 में ऑलरेडी जो है मॉनिटर आते हैं। आप जितना बड़ा रखेंगे उतना अच्छा लगता है और इसका रेजोल्यूशन जो है 1920 1080 होना चाहिए। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो उसमें जो ग्राफिक कार्ड होना चाहिए दोस्तों, यहाँ पे देखिए ओपन जी वर्जन 3.3 या उससे हाइयर होना चाहिए। आप देख सकते हैं उससे हाइयर भी होना चाहिए या कम से कम जो है 3.3 का होना चाहिए। और इसमें दोस्तों जो दो जी बी मैं रिकमेंड करता हूँ कि दो जी बी कम से कम जो है ग्राफिक कार्ड होना चाहिए, क्योंकि आप ग्राफिक पे काम कर रहे हैं, यहाँ पे कलर दिखना हो, Photoshop में, Illustrator में, सभी पे आपको वर्क करना होगा, तो आप जो है कम से कम दो जी बी का ग्राफिक कार्ड होना चाहिए। लेकिन मेरे तरफ से आपको रिकमेंडेड है कि कम से कम जो है ये दो जी बी के बदले जो है चार जी बी का जो है ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ तक तो था कि हम विंडो के लिए, अब हम देखते हैं कि मैक के लिए हमारा जो है क्या होना चाहिए। अगर जो दोस्तों मैक लेना चाहते हैं तो उसके लिए जो प्रोसेसर होगा मल्टी कोर इंटेल प्रोसेसर जो है, जो कि चौंसठ बिट पे सपोर्ट करना चाहिए। ये जो है प्रोसेसर अच्छा होना चाहिए, इससे हायर भी ले सकते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो मैक ओएस वर्जन जो है 10.15 है, कैटलिना करके है, या वर्जन 11 बिग श्योर या वर्जन 12 मैंडेटरी करके जो है उसको आप ले सकते हैं। यहाँ पे देखिए बिग श्योर या 10.15 जो कैटलिना है, इसका जो वर्जन आते हैं दोस्तों, ऐसे मैक के बारे में ज़्यादा मुझे नॉलेज नहीं है, लेकिन ये जो है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए। उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं तो अगर मैक के लिए हम रैम की रिक्वायरमेंट करते हैं तो वही सेम जो है आठ जी बी का रैम होना चाहिए, लेकिन अगर आप सोलह जी बी जो है लेते हैं तो बहुत अच्छी बात होगा और इसमें स्मूथ से चलेगा। उसके बाद इसमें भी हार्ड डिस्क की बात अगर करते हैं दोस्तों तो मैक में भी चार जी बी का हार्ड डिस्क अवेलेबल होना चाहिए इंस्टॉल के लिए, लेकिन चार जी बी क्या आपके पास पाँच सौ जी बी या हज़ार जी बी का ऑलरेडी जो है इसमें लेना ज़रूरी होता है कि आपका स्पेस भी लेना होता है।
ये जो डिस्प्ले होना चाहिए दस सौ चौबीस इंटू नौ सौ पिक्सल, और इसका जो है 1920 और 1080 मैं रिकमेंड करता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी आजकल जो आ रहे हैं, चाहे मोबाइल में भी देखते हैं तो इसका जो है डिस्प्ले इतना ही होता है। अगर इसमें ग्राफिक कार्ड की बात करें तो इसमें भी ओपन जेल वर्जन है 3.3 या हायर, इसमें भी दो जी बी का आप ग्राफिक कार्ड ले सकते हैं, लेकिन रिकमेंड करूँगा कि कम से कम फोर जी बी जो है ले तो बहुत अच्छी बात होगा। इसी टाइप से जो हम अब इसकी प्राइस की बात करते हैं, अगर आपके विंडो लेना चाहते हैं तो दोस्तों विंडो की प्राइस जो होगा, सिस्टम यहाँ पे देखें तो प्रोसेसर जो होता है टू गीगाहर्ट्ज़ का जो फास्टर प्रोसेसर है वो लगभग आपको जो है 9000 तक में आ जाएगा, लेकिन डिपेंड करता है ये सिटी पे भी। अगर रैम की बात करें तो दोस्तों आठ जी बी रैम अगर लेते हैं तो ये सोलह सौ तक में आपको जो है नॉर्मली मिल जाता है। और हार्ड डिस्क अगर बात करें पाँच सौ जी बी का तो आपको पाँच हज़ार तक में आपको ये मिल जाएगा। और ग्राफिक कार्ड टू जी बी लेना चाहते हैं तो ये आपको दो हज़ार तक में मिल जाएगा। तो ये और डिस्प्ले जो मॉनिटर आप लेना चाहते हैं ये जो है आपको आठ हज़ार तक मिल जाएगा। तो ये हमारा जो है मिनिमम जो प्राइस होते हैं इतना तो आपको लेना ही चाहिए। अगर मैं इसमें मिनिमम कंप्यूटर की बात हम करें तो अगर आप लैपटॉप एक लेते हैं जो विंडो का हो तो आपको पैंतीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार के बीच में ये जो लैपटॉप है ये आपको हो जाएगा और अच्छे से इस पर वर्क करेगा, एनिमेट सीसी हो या कार्टून एनिमेटर 4 हो। लेकिन अगर आप थोड़ा सा और बजट बढ़ाते हैं, अगर इसको 35 से आप इसको कम से कम 50 तक ले जाते हैं, 50 तक अगर ले जाते हैं दोस्तों, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा आपको सिस्टम मिल जाएगा जिसमें कि आप हर तरीके का काम कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों होता क्या है कि आप अगर ख़रीद रहे हैं, आप लैपटॉप या कोई सिस्टम ले रहे हैं तो पाँच सात हज़ार कोई मायने नहीं रखता है और आपको अच्छा अगर मिल जाता है जिसमें कि आप हर टाइप के काम कर सकते हैं, चाहे वो एनिमेट सीसी है या कोई और सॉफ्टवेयर लगाना चाहते हैं तो वो भी सॉफ्टवेयर जो है वर्क कर जाएगा। अगर मैं दोस्तों मैक की बात करता हूं तो मैक में अगर यही रेंज जो है आपको पचासी हज़ार से पंचानवे हज़ार के बीच में आपको जो है ये मिल जाएगा। और इसमें भी अगर मान लीजिए अगर मैक ले रहे हैं तो मैक तो बहुत अच्छे अच्छे मिल जाता है, जिसमें कि आपको थोड़ा सा इसमें प्राइस होता है, आपको सब पता ही है कि एक लाख से ऊपर तक जाता है, तो वो आपको अच्छे से मिल जाएगा। और जिसमें कि आप 2D animation, चाहे वो कार्टून एनिमेटर 4 हो और या तो एनिमेट सीसी हो, उस पर आप कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा जो सिस्टम की रिक्वायरमेंट होता है कार्टून एनिमेटर 4 या एनिमेट सीसी के लिए क्या होना चाहिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको जो है अच्छा लगेगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर भी करें और हो सके तो सब्सक्राइब भी करें।